नमस्कार मित्रों मित्रों जोति शास्त्र में कुल 12 राशियों और 9 ग्रहों का जिक्र किया गया है जोति शाचारियों के नुसार व्यक्ति के स्वभाव, उसके गुण और भविश्य पर राशियों और स्वामिग्रह का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है जोतिश शास्त्र में ऐसे चार राश्यों का जिक्र किया गया है जिनमें जन्मी लड़कियां स्वभखों से बहुत ही तेज होती है ऐसी लड़कियां अपने जीवन में बड़े मुकाम आसानी से हासिल करती है करियरे में भी यह खुब तरक्की पाती है यसी लड़कियां शादी के बाद अपने पती और ससुराल पर खुब हुकम चलाती है और सब को असाने से नियांतरण में रखती है इन राशी में जन्मी लड़कियों का ससुराल में रहता है तब तबा मेश राशी इस राशी में जन्मी लड़कियां दिखने में बेहदी खुबसुरत होती हैं हलाकि इनका स्वभाव काफी डॉमिनेटिंग होता है यह हर किसी को अपनी उंगलियों पर नचाना अच्छी तला से जानती हैं इनकी यही स्वभाव और सुन्दर्ता लोगों को इनकी और आकस्षित करता है में इस राशी में जन्मी जानातर लड़कियां लव मैरिज करती हैं शादे के बाद यह अपने पती को पूरी तरह से काबू में रखती हैं कन्याराशी इस राशी के लड़कियां जिसमी व्यक्ति से शादे करती हैं वो बेहदी भागिशाली होता है कन्याराशी के लड़कियां खुले विचारों की होती हैं हलांके शादे के बाद यह अच्छी पतनी साबित होती हैं यह हर परिस्थिती में अपनी पती का पूरी निस्था से साथ देती हैं। यही कारण है कि ससुलाल में इनका पूरा दबदबा रहता है। रश्चिक राशी इस राशी के लड़कियों को बंदेशों में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। यह अपने स्वतंतरता के बीच में किसी को भी आने नहीं देती। चियोति शासर के नुसार रश्चिक राशी के लड़कियां जिस भी व्यक्ति से शादी करती हैं उसा घर खुशियों से भर जाता है। मखर राशी मखर राशी में जन्मी लड़कियां आपने ससुलाल पर राज करती हैं। यहें किसी भी काम में थोड़ी सी भी लापरवाही बरदास्त नहीं होती। इसी कारण ससुलाल वाले भी इसका खुब आदर समान करते हैं। तो मित्रों ससुलाल में इन चार राशी के नड़कियों का रहता है दबदपार। पती वो रखती हैं कंट्रोल में।